हेलो नमस्कार, खमा गणी Sanskar Classes के शेर शेरनियों। तो प्यारे बच्चों तैयार हो जाएं क्योंकि अब की बार BSTC पार, इसलिए हम इस क्वेश्चन को जानदार सेशन को लेकर आ गए हैं। आज हम आप लोगों के लिए 50 बड़े ही इंपॉर्टेंट एवं बेहतरीन क्वेश्चन कराने वाले हैं जो कि आपके एग्जाम में पूछ चुके हैं और आपको पूछे भी जाने वाले हैं। तो ध्यानपूर्वक आप लोगों को देखना है और कमेंट करके ये भी आप लोगों को बताना कि 50 में से आपके क्वेश्चन कितने सही हुए हैं। तो चलते हैं अपने सीधे क्वेश्चनों की तरफ। उससे पहले अगर क्लास का टाइम टेबल आपको पता नहीं है तो देखिए ये आपका क्लास का पूरा का पूरा टाइम टेबल है, देख लो। इन इन टाइमों पर आपको क्लास को ज्वाइन कर लेना है। तो चलते हैं अपने प्रथम क्वेश्चन की तरफ। जोधपुर में राजाओं की छतरियां डॉट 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 में स्थित हैं। देखिए मंडोर में, ओसिया में, लूनी में, गेटोर के अंदर। तो देखिए आपका मंडोर आप लोगों का बिल्कुल सही होगा, option number A right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेना है, मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? देखिए मेवाड़ जो प्रजामंडल की स्थापना थी ये मानिकलाल वर्मा के जरिए की गई थी, ऑप्शन नंबर ए इसका भी बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, रूपाजी एवं कृपाजी शहीदों का संबंध किस आंदोलन से है? देखिए रूपाजी और कृपाजी का संबंध पूछा गया है। बूंदी होगा, बिजौलिया होगा, बीकानेर होगा, बेंगू होगा। तो देखिए आपका बेंगू ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का राइट आंसर होगा आपका बेंगू हो। जो अगला क्वेश्चन देखिएगा, किस मारवाड़ नरेश ने मुगल सम्राट औरंगजेब के साथ सहयोग की नीति अपनाई थी? तो देखिए औरंगजेब के साथ ये हो जाएगा आपका जसवंत सिंह है जो, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का बिल्कुल सही होगा आपका जसवंत सिंह है जो, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए राजा जयसिंह को मिर्जा की उपाधि किसने दी थी? देखिए राजा जयसिंह को मिर्जा की उपाधि दी थी, किसके जरिए दी गई थी? आप लोग सभी कमेंट कर करके बताएं। तो देखिए Shahjahan, option number C right answer कर लेना, शाहजहां के जरिए दी गई थी मिर्जा की उपाधि, है ना। बिल्कुल आप घबराइएगा नहीं, आपकी बार सिलेक्शन हम दिलाएंगे अगर आप लोग जुड़े रहे क्लास में तो। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ। किशोर सागर झील तालाब कहाँ पर स्थित है? कोटा में, बूंदी में, उदयपुर में या किशनगढ़ में? तो किशोर सागर झील कहाँ पर है? ये कोटा के अंदर आप लोगों की पड़ती है, ऑप्शन नंबर ए। और कोटा के अंदर सबसे ज्यादा आप लोगों की नदियां भी हैं। अगला देखिएगा, जोधपुर राज के किलेदार डॉट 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 को अठारह सौ सत्तावन में आहुआ में क्रांतिकारियों ने मौत के घाट उतार दिया था। अनार सिंह को, अमर सिंह को, तख्त सिंह को या मेक मोशन को किसको मौत के घाट उतार दिया था? Anar Singh. Option number A right answer हो जाएगा अनार सिंह को। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन राजस्थान की विख्यात महिला समाजवादी नेता थी? हबीबा बानू तहसीन होगा या महारानी गायत्री देवी होगा या हो जाएगा आपका उजला अरोड़ा हो जाएगा, विद्या पाठक हो जाएगा। देखिए राजस्थान की विख्यात जो महिला समाज सुधारक थी कौन थी? देखिए Habiba Bano Tehseen. Option number A right answer आप लोगों को कर लेना है, टेंशन मत लेना लाडले बच्चों। चलिए देखिए, पंछीड़ा नामक लोकप्रिय गीत किसके द्वारा रचित है? देखिए दुर्गा दास प्रसाद चौधरी या हो जाएगा आपका देखिए सुमनेश जोशी होगा, मानिकलाल वर्मा, जयनारायण व्यास। राइट आंसर क्या हो जाएगा? मानिकलाल वर्मा, बिल्कुल सही होगा आपका मानिकलाल वर्मा जो, ठीक है ना, पंछीड़ा जो। अगला देख लेना है, झाड़साई सिक्के राजस्थान की कौन सी रियासत में प्रचलित थे? जयपुर, कोटा, अजमेर या जोधपुर? तो झाड़साई सिक्के के बारे में आप लोग भी कमेंट करते रहे हैं। जयपुर ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का राइट आंसर हो गया। अगला देखिएगा जो कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार झुंझुनू जिले की जलवायु किस कोटि में रखी जा सकती है? झुंझुनू जिले की जलवायु देखिए वो रखी जाती है आपकी B S H W. Option number B right answer करना बी एस एच डब्ल्यू। अगला देखिएगा, राजस्थान के कौन से जिले में वन रिपोर्ट 2017 के अनुसार सर्वाधिक वन क्षेत्र हैं? देखिए सिरोही में, उदयपुर में, अलवर में, प्रतापगढ़ में। तो लाडले बच्चों सभी को कर लेना, उदयपुर के अंदर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। उदयपुर को वन संपदा में धनी जिला भी बोला जाता है और देखिए इसे झीलों की नगरी के नाम से भी जाना जाता है। अगला देखिएगा, देखिए एक पोषण स्तर से दूसरे पोषण स्तर में ऊर्जा का प्रभाव होता है। जल्दी जल्दी बताओ भाई, दस प्रतिशत, बीस प्रतिशत, तीस प्रतिशत, चालीस प्रतिशत, कितना होता है भाई? इसका आंसर कर लेना आपका दस प्रतिशत है ना, ऑप्शन नंबर ए एकदम राइट लगा लेना। अगला देखिएगा, देखिए भीखाबाई सागवाड़ा नहर राजस्थान के किस नदी से जल प्राप्त करती है? देखिए चंबल होगा, जाखम होगा, माही होगा, गंभीरी हो जाएगा। तो राइट आंसर क्या होगा? माही, ऑप्शन नंबर बिल्कुल सही होगा आपका सी आंसर माही है जो, ठीक है। अगला देखिएगा जो चंबल घाटी परियोजना विकसित है, बताओ भाई जल्दी जल्दी चंबल घाटी परियोजना के बारे में जो है ना। तो देखिए ये हो जाएगी आपके मध्य प्रदेश और राजस्थान, जो मध्य प्रदेश का मतलब होता है एमपी और राजस्थान का मतलब क्या होता है आरजे, ठीक है। अगला देखिएगा, और लाडले बच्चों घबराइएगा नहीं, ये 50 क्वेश्चन मैं उसी तरीका से बनाए हैं जो कि एग्जाम में डायरेक्ट छपे, ठीक है। चलो, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग में सुमेलित नहीं है? कौन सा युग में सुमेलित नहीं होगा? देखिए लोह अयस्क नीमला, ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का बिल्कुल सही हो गया है। अगला देख लेना, सोम कागदार सिंचाई परियोजना डॉट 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 जिले में स्थित है। उदयपुर में, डूंगरपुर में, बांसवाड़ा में, भीलवाड़ा में। देखिए सोम कागदार सिंचाई परियोजना के बारे में पूछा गया है तो सबको पता होना चाहिए Udaipur. Option number A right answer हो जाएगा आपका उदयपुर। अगला देखिएगा जो केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान कहाँ पर स्थित है? केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान, ठीक है। तो देखो लाडले बच्चों ये बीकानेर के अंदर पड़ता है। ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का बिल्कुल सही होगा आपका बीकानेर है जो, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए एमओटी का विस्तार आपको बताना है, एमओटी का विस्तार तो क्या होता है एमओटी का विस्तार? देखिए मेंटेन, ऑपरेट एंड ट्रांसफॉर्म, ठीक है। ऑप्शन नंबर बिल्कुल सही होगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही कर लेना है। चलिए नंबर ट्वेंटी का क्वेश्चन देख लेना है। राजस्थान का वह जिला जो राज्य में फेल्सपार का सर्वाधिक प्रतिशत उत्पादक है, किसका? फेल्सपार का। सिरोही, टोंक, अजमेर या उदयपुर? बताओ भाई कमेंट कर करके जल्दी। तो देखिए ये हो जाएगा आपका अजमेर हो जाएगा फेल्सपार के लिए, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देखिएगा, हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप की रक्षा किसने की थी? तो देखिए मान सिंह ने, झाला बीदा ने, भामाशाह ने या शक्ति सिंह ने। तो देखिए किसके जरिए इसकी रक्षा की गई थी? ये हो जाएंगे आपके झाला बीदा, ऑप्शन नंबर बी। और हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया था? ये लड़ा गया था आपका पंद्रह सौ छिहत्तर के अंदर है जो, ठीक है। चलिए अगला देखो, देलवाड़ा के किस मंदिर में धातु निर्मित देखिए आदिनाथ जी की मूर्ति है जिसका वजन एक सौ आठ मन का। भाई वाह, कितने मन का भाई? आठ मन का है। आठ मन का मतलब आदिनाथ, आदि आठ, आदि आठ लिख लेना है option number A, sorry option number इसका हो जाएगा सी राइट आंसर होगा, सॉरी बाय मिस्टेक हो जाएगा आपका। देखिए यानी कि भीम शाह का मंदिर, ठीक है, राइट आंसर कर लेना आपका ऑप्शन नंबर है जो सी राइट आंसर होगा, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हो जाएगा बाईसवीं का, चलिए है ना अगला, इससे पहले आप लोगों को झाला बीदा बता दिया था। नेक्स्ट देखो, राजस्थान के किस जिले में प्रसिद्ध एकलिंग जी का मंदिर स्थित है? उदयपुर, कोटा, अजमेर या जयपुर? बताओ एकलिंग जी का मंदिर ये उदयपुर के अंदर है। कहां पर था भाई? उदयपुर के अंदर था, लिख लेना आप लोगों को, बिल्कुल उदयपुर है जो, ठीक है। अगला देखिएगा जो महिलाओं की ओढ़नी पोमचा का रंग कौन सा होता है? महिलाओं की ओढ़नी पोमचा का रंग लाल, पीला, हरा या नीला, कैसा होता है भाई? ये होता है आपका पीला, इज द राइट आंसर होगा आपका जो पीला, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा आपका पीला। अगला देखिएगा जो हाड़ौती बोली राजस्थान के किस भाग में बोली जाती है? बताओ, कमेंट करो जल्दी जल्दी, कौन सी बोली हाड़ौती बोली है जो, बताओ कौन से भाग में बोली जाती है? ये बोली जाती है आपकी दक्षिणी पूर्वी के अंदर। Option number A right answer आप लोगों को लगा लेना है। अगले की तरफ चलते हैं। तागड़ी शरीर के किस भाग पर पहनी जाती है? तागड़ी सबको पता होना चाहिए, कमर में, गले में, पैर में या नाक में। तो देखिए तगड़ी कहाँ पर पहनी जाती है? ये कमर के अंदर पहनी जाती है। Option number A right answer लेना है, तगड़ी आपकी कमर में पहनी जाती है, ठीक है ना। चलिए, ओहो बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। केला देवी मंदिर कहाँ पर स्थित है? करौली में, टोंक में, कोटा में, सवाई माधोपुर में। तो केला देवी मंदिर कहाँ पर है? ये करौली के अंदर पड़ता है। Option number A right answer होगा आपका करौली के अंदर। और इसकी आराधना में जो गीत गाए जाते हैं वो लांगुरिया गीत होते हैं, ठीक है लाडले बच्चों। Option number A right answer आप लोगों को लिख लेना। अगला देखिएगा, हर्षत माता मंदिर एवं चांद बावड़ी राजस्थान के किस जिले में स्थित है? दौसा में, अलवर में, जयपुर में या सवाई माधोपुर के अंदर? तो देखिए आपका Dausa, option number A right answer आप लोगों को लगा लेना है। दौसा एकदम आप लोगों का बिल्कुल सही हो जाएगा, दौसा है जो, ठीक है ना। चलिए अलवर के अंदर आप लोगों का बाला किला है, ये भी आप लोगों को लिख लेना है। मूसी महारानी की छतरी भी है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जोधपुर जिले के बोरुंदा में रूपायन संस्थान का संस्थापक कौन था भाई? देखिए रूपायन संस्थान का जो संस्थापक था ना वह कौन था? देखिए कोमल कोठारी। कौन था भाई? कोमल कोठारी। आप लोगों का बिल्कुल सही होगा आपका कोमल कोठारी, ठीक है। Option number C right answer होगा आपका कोमल कोठारी, ठीक है ना। चलिए अगला देखिएगा भाई। चलिए राजस्थान का एकीकरण डॉट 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 पूर्ण हुआ था भाई, कब पूर्ण हुआ था राजस्थान का एकीकरण है जो, ठीक है। आप लोगों में से कोई बताने वाला है? बिल्कुल, तो जिसने आंसर बताया ना एक नवंबर, देखिए 1956 को क्या हो गया था, एकीकरण पूर्ण हो गया था। कितने चरणों में हुआ था? ये सात चरणों में पूर्ण हुआ था, ठीक है। मारवाड़ के राव मालदेव का उत्तराधिकारी कौन था? मारवाड़ का जो नरेश था ना राव मालदेव, उनके उत्तराधिकारी आपको बताना है। देखिए राम सिंह था, चंद्रसेन था, उदय सिंह था, कल्याणमल था। बताओ भाई थर्टी वन का आंसर क्या होगा? Option number B Chandrasen is the correct answer होगा आपका चंद्रसेन, ठीक है। अगला देख लेना है, दूध बावड़ी कहाँ पर स्थित है? बताओ लाडले बच्चों जल्दी जल्दी कि जो दूध बावड़ी है ना रतनगढ़ में, लूणकरणसर में, देवारी में, माउंट आबू के अंदर। तो देखिए कहाँ पर हो जाएगी ये राइट आंसर होगी आपकी माउंट आबू, जो कहाँ पर पड़ती है आप लोगों की सिरोही के अंदर पड़ती है, ठीक है। ये आप लोगों को पड़ता ना लूणकरणसर बीकानेर के अंदर पड़ती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, आप घबराइएगा मैं मत, मैंने आपको पहले भी बोल रहा फिर बोल रहा हूं, आपको ना ये बेहतरीन क्वेश्चन जो दिए जा रहे हैं ना आपके एग्जाम में डायरेक्ट देखने को मिलेंगे, टेंशन मत लेना, लेकिन टाइम से डेली जुड़ जाया करें। देखिए गणेश्वर सभ्यता का उत्खनन कार्य किसकी देखरेख में किया गया है, ठीक है, किसकी में किया गया? देखिए आर सी अग्रवाल बिल्कुल सही होगा आपका ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देखिएगा, देखिए लोक वाद्य यंत्र टामक राजस्थान के किस सांस्कृतिक क्षेत्र से संबंधित है? टोमक मेवाड़ होगा, बांगड़ होगा, मेवात होगा या मारवाड़ हो जाएगा, ठीक है। इसका आंसर देख लेना option number C Mewat is the right answer होगा आपका Mewat. Option number C right answer होगा आपका मेवात, जो बिल्कुल आंसर सही हो गया है, ठीक है ना। चलिए अगला देख लेते हैं। तो प्रसिद्ध चित्रकार देखिए साहिब राम राजस्थानी चित्रकला की किस शैली से संबंधित है? किशनगढ़ होगा, नाथद्वारा होगा, जोधपुर होगा, जयपुर होगा, ठीक है। थर्टी फाइव का आंसर देख लेना है इसका, Jaipur is the right answer होगा, जयपुर है जो जहां पर आपकी सांवर झील भी है, ये भी आप लोगों को लिख लेना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, आप लोगों के ज्यादा नहीं पचास ही क्वेश्चन है। ताल छापर अभ्यारण्य किसके लिए प्रसिद्ध है? सबको पता है, अरे काले मृगों के लिए। मृग कौन होते हैं? हिरणों के लिए प्रसिद्ध है ताल छापर है जो, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में देखिए मध्य श्रेणी की गराड़दा सिंचाई परियोजना किस जिले में प्रस्तावित है? कोटा में, बूंदी में, बारां में, झालावाड़ में। आंसर देख लो इसका क्या हो जाएगा, बिल्कुल लाडले बच्चों ऑप्शन नंबर बी बूंदी के अंदर एकदम करेक्ट आंसर होगा आपका बूंदी है जो, ठीक है ना। चलिए अगला देखते हैं, राजस्थान के कितने जिलों को मरु जिला बोला जाता है? कितने जिलों को मरु जिला बोला जाता है? बारह, तेरह, चौदह या पंद्रह? बताओ भाई कितने जिलों को बोला जाता है? ये बोला जाता है आपके बारह जिलों को। मरु जिला कितना को बोला जाता है? बारह जिलों को। Option number A right answer कर लेना। अगला देख लेना है, राजस्थान राज्य का कौन सा जिला हरियाणा राज्य के हिसार जिले की सीमा को छूता है? हरियाणा राज्य के हिसार जिले की, हनुमानगढ़, चूरू, झुंझुनू या सीकर? आंसर देखो इसका Hanumangarh, option number A right answer आप लोगों को लगा लेना है। अगला देख लेना, देखिए कोयला भंडार जो कि बीकानेर में स्थित नहीं है वह देखिए वह इसके बारे में पूछा गया है, तो ये हो जाएगी आपकी कपूरडी के अंदर, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही कर लेना है ना। और आप लोगों से भी निवेदन है आप लोग कमेंट जरूर करते रहें जिससे हमें पता रहे कि आप लोग बेस्ट कर रहे हो, ठीक है। चलिए राष्ट्रीय सड़क मार्ग नंबर थ्री पर कौन सा नगर स्थित है? जयपुर, धौलपुर, अजमेर या अलवर, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका धौलपुर, आप लोगों को बिल्कुल सही कर लेना, option number B right answer हो जाएगा आपका जो धौलपुर है जो। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, राजस्थान के किस जिले में कायलाना झील स्थित है? अजमेर में, जोधपुर में, कोटा में, बूंदी में। तो कायलाना झील कहाँ पर है? सबको पता है कायलाना कहाँ पर है, जोधपुर के अंदर है ना। बिल्कुल बिल्कुल राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल लाडले बच्चों। चलिए, ओहो ये तो बड़ा शानदार क्वेश्चन है और आप लोगों से कमेंट के लिए मना किया है किसी ने, या लाइक करने के लिए मना किया है, सब्सक्राइब करने के लिए। सावन भादों सिंचाई परियोजना राजस्थान के कौन से जिले में स्थित है? बूंदी में, उदयपुर में, कोटा में, जोधपुर में। इसका आंसर आप लोगों को देख लेना भाई, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा? राइट आंसर होगा आपका Kota. Kota is the correct answer हो जाएगा आपका कोटा, ऑप्शन नंबर सी एकदम राइट आंसर होगा। अगला देख लेना है, राष्ट्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? बकरी अनुसंधान जो संस्थान है ना, ये कहाँ पर स्थित है भाई? बताओ भाई, बकरी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित हो जाएगा? देखिए लाडले बच्चों, ये अभी का नगर के अंदर है। कहाँ पर? अभी का नगर है ना, जानते हो आप लोग सभी, ऑप्शन नंबर बी कर लेना है, ठीक है ना। चलिए अगला देखिएगा, जो राजस्थान में सूखा संभावित क्षेत्र कार्यक्रम, देखिए डीएपी याद कर लेना, सॉरी डीपीएपी डॉट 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 जिले में चल रहा है, ठीक है। तो देखो ये हो जाएगा आपका तेरह जिलों में। कितने जिलों में चल रहा है भाई? तेरह जिलों के अंदर है जी, ठीक है। अगला क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन कंटेंट है भाई। राजस्थान के किस जिले में भारत दरी स्थित है? फाय सागर, फतेह सागर, आना सागर, डेवर झील, ठीक है। इसका आंसर आप लोगों को देख लेना आना सागर, ठीक है। ये कहाँ पर है आपकी? अजमेर के अंदर पड़ती है, अजमेर के अंदर है जो, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही होगा। अगला देखिएगा जो राजस्थान का निम्नलिखित में से कौन सा जिला है जिसमें अरावली पहाड़ियों का विस्तार नहीं है? अरावली पहाड़ियों का जो विस्तार नहीं है ना, वो हो जाएगा आपका जालौर, बिल्कुल सही होगा आपका जालौर, एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका जालौर, बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आप घबराइएगा नहीं, परेशान मत होइएगा जो, ठीक है। राजस्थान का जिला जो कि गुजरात के देखिए बनासकांठा, याद कर लेना आपका बनासकांठा जिले की सीमा को स्पर्श करता है, ठीक है। वो हो जाएगा कौन सा होगा भाई? वो हो जाएगा आपका जालौर, एकदम राइट आंसर कर लेना आपका जालौर है जो, ठीक है ना। अगला देखिएगा, निम्नलिखित में से राजस्थान की आंतरिक प्रभाव की नदियां कौन सी हैं? आंतरिक प्रभाव की जो नदियां है ना, काली सिंध होगा, चंबल होगा, कोठारी होगा और जाखम होगा, एकदम बिल्कुल सही कर लेना बी आंसर, ठीक है। अब आप लोगों का लास्ट एंड फाइनल क्वेश्चन है, उसके बाद आप लोगों का क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो देखते हैं भाई कितने क्वेश्चन आप लोगों के सही हुए हैं। हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप की रचना किस रक्षा किसने की थी? मान सिंह ने, जाला बीदा ने, भामाशाह ने या शक्ति सिंह ने? तो सबको पता है जाला बीदा के जरिए की गई थी।